दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे singh rashifal august 2023। अगस्त का महीना सिंह राशि वालों, leo साइन वालों आपके लिए कैसा रहेगा, आपके शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार की स्थिति किस प्रकार की रहने वाली है, आइए जानते हैं। दोस्तों हमारा यह राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है, उसी के अनुसार देखें बस उन्हें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों ये जो अगस्त का महीना है ये आपके शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार को किस प्रकार से बदलेगा, क्या बदलाव लाएगा आपके जॉब में, आपके करियर में, ये हम जानेंगे। क्यों आ जाता है हर महीने आपके जीवन में कुछ ना कुछ बदलाव, उसके पीछे है ग्रहों का गोचर। और अगस्त के महीने में तीन ग्रह गोचर परिवर्तन करने वाले हैं। जब ये गोचर में परिवर्तन होते हैं तो आपकी भी लाइफ में परिवर्तन आते हैं, हम सबकी लाइफ में आते हैं, चाहे कोई गरीब हो चाहे बहुत ज़्यादा अमीर हो, हर किसी की लाइफ में परिवर्तन आते हैं और परिवर्तन ही संसार का एक नियम है। आपको बताएंगे कि आपके लिए क्या कुछ बदलने वाला है। शुक्र परिवर्तन, सूर्य परिवर्तन और मंगल परिवर्तन, तीन ग्रह परिवर्तन कर रहे हैं इस महीने। चंद्रमा तो परिवर्तन करता ही रहता है हर सवा दो दिन, ढाई दिन में, तो उसको हम अपने जो दैनिक राशिफल होता है उसमें कवर करते हैं। यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि आठ ग्रहों के आधार पर आपके जीवन में क्या कुछ बदलने वाला है। सबसे पहले राशिफल शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हम इस चैनल पर आपको इस राशिफल में शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार के बारे में देते हैं, विवाह योग के बारे में बताते हैं, लेकिन लव लाइफ, मैरिड लाइफ नहीं बताते हैं। वो क्यों नहीं बताते हैं, आपको अगर पता नहीं है तो आपको बता दें कि हमारा दूसरा चैनल है लव टिप्स विद अतुल जी। उस चैनल पर हम love rashifal देते हैं जिसमें single love life, no contact situation, married life, extra affair सभी के बारे में विस्तार से बताते हैं। तो वहाँ पर आप जाकर के अपना love rashifal देख सकते हैं, वहाँ पर दे दिया गया है। लेकिन यहाँ पर अगर आप शॉर्ट में जानना चाहते हैं तो मैं कुछ हाईलाइट आपको पहले लव लाइफ, मैरिड लाइफ की, एक्स्ट्रा अफेयर की बता देता हूँ, उसके बाद में आप इस करियर राशिफल को देख सकते हैं। तो हाईलाइट ये है कि अगर सिंगल हैं तो बहुत ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है, बहुत बच के रहने की ज़रूरत है। बहुत लोग आपके साथ फ्लर्ट करेंगे, बहुत आपके पीछे आएंगे। क्यों बच के रहने की ज़रूरत है वो भी आपको विस्तार से देखना पड़ेगा। लेकिन किसी को प्रपोज नहीं करना है, किसी को प्रपोजल को एक्सेप्ट नहीं करना है, और जिसकी तरफ ज़्यादा ध्यान जाए उसकी तरफ तो बिल्कुल भी नहीं देखना है। जो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे उससे तो दूर के ही, दूर बच के ही रहना है। लव लाइफ में पार्टनर आपको कहीं ना कहीं विश्वास बहुत ज़्यादा पार्टनर का आपको बढ़ जाएगा, पार्टनर बहुत ज़्यादा भरोसा दिखाएगा। उस तरीके की स्थितियां चलेंगी जिसमें थोड़ा बहुत पार्टनर कंफ्यूज होगा कंफ्यूज होगा, लेकिन बहुत सारी स्थितियां अच्छी ही दिख रही हैं। लेकिन 18 अगस्त के बाद में कुछ चीज़ें ख़राब भी हो जाएंगी, तो आपको वो विस्तार से ही देखने को मिलेगा। और नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में जो लोग हैं उनके लिए स्थितियां और ज़्यादा अजीब और गरीब बन रही हैं। मैरिड लाइफ में स्थितियां बहुत ज़्यादा शक की बन रही हैं और पार्टनर का कुछ ऐसा सच सामने आ जाएगा जिससे स्थितियां बहुत ख़राब हो जाएंगी। और एक्स्ट्रा अफेयर में पार्टनर आपके कुछ अधूरे सपने पूरे करवाने वाला है इस महीने। तो अगर पूरा विस्तार से राशिफल देखना है, love rashifal, लव लाइफ के बारे में, तो आपको हमारे दूसरे चैनल पर जाना होगा। Love tips with Atul ji channel का नाम है, वहाँ पर जाना होगा। अब आगे बढ़ते हैं और आपका करियर राशिफल जानते हैं। सबसे पहले बात करेंगे शिक्षा की, विद्यार्थियों की, स्टूडेंट्स की। आपके लिए स्थितियां देखी जाएं तो बहुत ज़्यादा उच्च शिक्षा का मन तो है, आगे पढ़ने का मन है। अगर आप स्टूडेंट्स कम एज के भी हैं, अगर आप सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं में पढ़ रहे हैं, तब भी आपका जो मन होगा ना वो काफ़ी हायर एजुकेशन का या फिर उच्च लेवल का जो बड़ी एज के लोग पढ़ रहे होंगे उस स्टडी का। जैसे कई लोग सातवीं आठवीं में आकर के ही वो यूपीएससी की चीज़ें या बहुत ज़्यादा उस तरीके की नॉलेज लेना पसंद करते हैं, उस तरीके का आपका मन हो जाएगा। आपको बहुत ज़्यादा अच्छी शिक्षा, उच्च शिक्षा और आप अपने से बड़े उम्र के कुछ बड़ी एज के लोगों को दोस्त या भाई बना करके उनसे मदद लेंगे। स्थिति ये बन जाएगी कि आप बहुत ज़्यादा उच्च शिक्षा की ओर अग्रसर होंगे। उसमें सबसे ज़्यादा एक स्थिति ये भी बन रही है कि आपके आपके ऊपर जिम्मेदारियां भी बहुत आने वाली हैं। स्टूडेंट्स हैं, कम एज के हैं तो जिम्मेदारियां भी बढ़ने वाली हैं, फैमिली जिम्मेदारी भी बढ़ने वाली है। पढ़ाई में बहुत मन लगेगा और स्थितियां ये हैं कि थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन भी होगी, लेकिन उस कन्फ्यूजन में भी आप डटे रहेंगे, हार्ड वर्क करेंगे। मंगल की वजह से यहाँ पर स्थितियाँ आपके लिए 18 अगस्त के बाद में और ज़्यादा अच्छी हो जाएंगी। अगस्त के महीने में आपको बड़ा सम्मान मिल सकता है। 17 अगस्त के बाद में सूर्यदेव आपको बड़ा कोई पुरस्कार दिला दिलवा सकते हैं, या फिर ये कहें कि गवर्नमेंट जॉब में प्रमोशन हो जाए, अच्छा प्रमोशन या बहुत अच्छा आपको सम्मान मिल जाए। राजनीति में बहुत अच्छा कोई सम्मान मिल जाए, राजनीति में आपका कोई कद पद बढ़ जाए, वो स्थिति कहीं ना कहीं रहेगी। सामाजिक छवि आपकी बहुत अच्छी हो जाए। अगर कोई केस चल रहा है, कोई कोर्ट कचहरी में आप बड़े पद पर हैं और आपके ऊपर कोई एलिगेशन लग गया है, किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो गई है, तो वो आपका खत्म हो सकता है, वो केस आप वहाँ से आज़ाद हो सकते हैं। अपने उस किसी भी प्रकार की कोई अगर चरित्र पर कोई दाग है तो वो उससे पूरी तरह से निष्कलंकित हो सकते हैं।
बहुत ज़्यादा यहाँ पर स्थिति ये भी है कि आपको गुस्सा बहुत आएगा, ईगो बहुत ज़्यादा होगा, पूरे महीने ईगो बहुत ज़्यादा होगा और आपकी जुबान, आपकी वाणी, आपका शरीर, आपका एक एक बॉडी लैंग्वेज ये कहेगा, आपकी आवाज़ कि कहीं ना कहीं सामने वाला आपको अभिमानी समझने के लिए इग्नोर, मतलब आप लोगों को जिस तरीके से इग्नोर करेंगे कहीं ना कहीं वो आपको अभिमानी समझने ही लगेगा और इससे लोग आपसे जलेंगे भी, लोग आपके खिलाफ भी बहुत होंगे, षड्यंत्र करने की भी कोशिश बहुत करेंगे। तो इससे बचना है और इसमें खास करके आपको आपके ऑफिस में आपके कलीग से बचना है, खास करके अगर आप पुरुष हैं तो महिला से, महिला हैं तो पुरुष से बचना है। अपने अगर आपके बॉस आपके ठीक अपोजिट जेंडर के हैं तो उनसे बचना है, तो उनसे सावधान रहने की ज़रूरत है, आपका नुकसान कर सकते हैं आपकी तरक्की को देख करके। यहाँ पर ये स्वास्थ्य की अगर हम बात करें तो स्वास्थ्य की स्थितियों में बहुत ज़्यादा अच्छा बदलाव देखने को मिलेगा, लेकिन जो शुगर इत्यादि के पेशेंट हैं उनको थोड़ी दिक्कत हो सकती है, या बहुत ज़्यादा कोई स्किन का बहुत ख्याल रखता है अपनी, तो उसे स्किन से संबंधित प्रॉब्लम फिर से लौट के आ सकती है अगर ठीक हो गई थी तो। यहाँ पर देखा जाए तो आपके बहुत ज़्यादा कर्ज की स्थिति बन रही है, कर्ज लेना पड़ सकता है। धन की स्थिति बहुत अच्छी है तब भी कर्ज लेने का मतलब यहाँ पर ज़्यादातर ये बनता है 18 अगस्त से पहले कि कोई मकान बना रहे हैं तो कोई लोन ले रहे हैं, कोई फ्लैट इत्यादि आप परचेस कर रहे हैं तो उसके लिए, या कोई वाहन के लिए लोन करवा रहे हैं तो बैंक लोन की स्थिति बन रही है। लेकिन ऐसी स्थिति नहीं है कि आपके बहुत बुरे दिन आ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं, लेकिन कर्ज की स्थिति बन रही है। यहाँ पर जो लोग गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं उनका सक्सेस होना बहुत ज़्यादा सफलता की गारंटी इस महीने सत्रह अगस्त के बाद बन जाएगी। आ, कोई भी अगर आपका सूर्य कुंडली में भी अच्छा है तो निश्चित रूप से आपको बहुत अच्छी जॉब मिल सकती है, प्राइवेट जॉब भी बहुत अच्छी मिल सकती है और सरकारी नौकरी के योग बन रहे हैं। अगर आप गवर्नमेंट टीचिंग से संबंधित करियर में हैं, गवर्नमेंट टीचर हैं या टीचर बनना चाहते हैं गवर्नमेंट टीचर, तो वहाँ पर स्थिति बहुत अच्छी होगी। और आजकल तो एजुकेशन का बहुत ज़्यादा क्रेज है और एजुकेशन इतनी महंगी हो गई है। यहाँ पर आप अगर टीचर हैं खास करके या कोचिंग स्टूडेंट कोचिंग वगैरह चलाते हैं तो वहाँ पर आपको बहुत लाभ मिलेगा। ट्यूशन इत्यादि देते हैं वहाँ पर आपको बहुत लाभ मिलेगा। ब्यूटी पार्लर से संबंधित जो लोग काम करते हैं उनके लिए खास करके ये स्थितियाँ अगस्त में 17 अगस्त के बाद में ज़्यादा ख़राब हो जाएंगी। ब्यूटी पार्लर से संबंधित काम थोड़ा सा आपका अच्छा नहीं चलेगा, कहीं ना कहीं इस प्रकार की स्थिति रहेगी। विवाह के योग की स्थिति ज़बरदस्त बनेगी और मैं ये कहूँगा कि यहाँ पर विवाह के योग ना आपकी यहाँ पर इतनी ज़्यादा मर्जी भी ना हो या पसंद भी ना आए तो यहाँ पे फैमिली ज़बरदस्ती आपकी शादी कराना चाहे, वो भी स्थिति बन रही है। तो ज़बरदस्ती वाला विवाह भी यहाँ पे होने की संभावना है।
फिर यहाँ पर आ जाते हैं तो आपके पार्टनरशिप के व्यापार में भी स्थितियाँ बहुत ज़्यादा अच्छी होंगी, पर पार्टनरशिप के व्यापार में मतभेद बहुत रहेंगे, तो पार्टनर से बिगड़ ना पाए इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आपके शेयर मार्केट की स्थितियाँ बहुत ख़राब रहेंगी, शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना सही नहीं है, रिस्क वाला काम ज़्यादा करना सही नहीं है और भागदौड़ बहुत रहेगी। विदेश यात्रा की योग बन रहे हैं। ट्रैवलिंग का काम अगर करते हैं तो वहाँ पर स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। ट्रैवल एजेंसी चलाते हैं वहाँ पर स्थिति आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। और विशेष रूप से अगर आप फिटनेस ट्रेनर इत्यादि हैं, जिम कोच इत्यादि हैं, तो वहाँ पर आपके लिए स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी रहने वाली है। आपकी धन की स्थिति, आपके करियर की स्थिति अच्छी बनने वाली है। अगर किसी प्रकार से पैतृक संपत्ति को लेकर विवाद है तो वो भी आपका सुलझ सकता है। विवाद में आपको किसी प्रकार के विवाद अगर फंसे हुए हैं तो वहाँ से निकल सकते हैं। अगर देखा जाए तो आपको वाहन दुर्घटना से बचना है, यानी कि अगर वाहन बहुत तेज़ चलाते हैं तो बस लिमिट में रहिए, क्योंकि आप ऐसा कुछ भी तीव्रता से करेंगे, चाहे आप हाउसवाइफ हैं और कुछ भी आप तेज़ धार चाकू से भी सब्जी काट रहे हैं और बहुत तेज़ तेज़ काट रहे हैं, बहुत स्पीड में काट रहे हैं, तो लापरवाही आपकी हो सकता है कि आपको चोट लगा दे। वही अगर आप बिजली का काम करते हैं, वहाँ पर आप लापरवाही कर देंगे तो वहाँ पर आपके साथ हादसा हो सकता है। तो यहाँ पर बस आपको सावधान रहना है, सतर्क रहना है। वाहन चलाते हैं, वाहन दुर्घटना हो सकती है, इसलिए सावधान रहना है। और नया वाहन परचेस करने के भी योग बन रहे हैं 18 अगस्त से पहले पहले। अब यहाँ पर हम बात करते हैं आपकी आध्यात्मिक स्थिति। तो आपकी आध्यात्मिक स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है। आप पूजा पाठ में मन बहुत लगेगा और आध्यात्मिक उन्नति बढ़ेगी। अगर आध्यात्म से संबंधित काम करते हैं, जैसे टैरो कार्ड रीडिंग हो गई, एस्ट्रोलॉजी है, भागवत कथावाचक या कुछ भी स्पिरिचुअल आप करते हैं, प्रोफेशन आपका है या आप कैसे अपने अपनी खुशी के लिए करते हैं, तो वहाँ पर आपकी स्थितियाँ अच्छी होने वाली हैं। आ, आपको बहुत ज़्यादा फेम मिलने वाला है, आपके प्रशंसक बढ़ने वाले हैं, आपकी धन की स्थिति बहुत बेहतर होने वाली है, आपकी व्यूअरशिप बढ़ जाएगी। और अगर आप वही सोशल मीडिया से संबंधित काम करते हैं और अगर इंटरटेनमेंट के क्षेत्र में आप काम कर रहे हैं तो आप ये देखेंगे कि आपका, आपकी ग्रोथ जो है वो बढ़ रही है, आपकी इनकम भी बढ़ रही है, आपकी ग्रोथ भी बढ़ रही है। अगर आप सोशल मीडिया से संबंधित कोई भी काम करते हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं, खास करके मॉडलिंग का काम जो लोग करते हैं, चाहे वो लड़के हों चाहे लड़कियां, खास करके लड़कियां, उनकी तरक्की की स्थिति बन रही है बहुत ज़बरदस्त। जो लोग मॉडलिंग से संबंधित काम करते हैं उनकी, ब्यूटिशियन हैं, ब्यूटी पार्लर से संबंधित काम करते हैं, तो इतनी अच्छी स्थिति नहीं रहेगी।
बहुत ज़्यादा यहाँ पर धन लाभ के योग तो आपके बन रहे हैं, लेकिन आपके धनेश आपका पूरा लाभ, जो आप जो बहुत ज़्यादा पैसा कमाएंगे ना, उससे ज़्यादा तो आप अपने ऊपर खर्चे करने लगेंगे, तो आपको ये लगेगा कि पैसा बच ही नहीं रहा है। ये भी कहीं ना कहीं स्थिति है। बिजनेस की स्थिति आपकी फिर भी बेहतर बनी रहेगी। आपको यहाँ पर खास करके अगर आप किसी भी प्रकार से ऐसे क्षेत्र में, ऐसे फील्ड में हैं जहाँ पर आपको मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ रही है, तो वहाँ से आपको थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। और मेहनत भले ही कम कर दीजिए, लेकिन फोकस रहिए, क्योंकि आप मेहनत कर रहे हैं लेकिन मन से नहीं कर रहे हैं। ये कहीं ना कहीं स्थिति ये पूरे महीने ये भी बनेगी। और आपके अगर प्राइवेट जॉब में आप हैं तो वहाँ पर स्थिति, अगर फाइनेंस से संबंधित प्राइवेट जॉब है या बैंकिंग सेक्टर का है जॉब, तो वहाँ पर स्थिति बहुत अच्छी बनेगी। और अगर कोई एग्ज़ाम इत्यादि का रिजल्ट आना है या एग्ज़ाम दे रहे हैं और वो बैंकिंग से संबंधित है, सरकारी बैंक में जॉब से संबंधित, तो वहाँ पर भी आपके लिए स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी बनने वाली है और आपके अच्छे योग बन रहे हैं, सफलता की स्थिति बन रही है। सरकारी नौकरी लगने के तो योग हैं ही हैं। विदेश यात्रा आपकी ज़्यादा हो सकती है और विदेश यात्रा से आपको धन लाभ बहुत अधिक होगा। विदेश से संबंधित काम करते हैं तो वहाँ पर भी आपको धन लाभ बहुत होगा। तो कहीं ना कहीं स्थिति ऐसी रहेगी। लेकिन आप अगर वकील हैं, जज हैं, कोर्ट कचहरी से संबंधित काम करते हैं, पुलिस विभाग में हैं, तो वहाँ पर आपके खिलाफ कुछ हो सकता है, कार्रवाई हो सकती है, तो थोड़ा सा बच के रहने की ज़रूरत है। दोस्तों, यह था आपका राशिफल। अगर आपको यह राशिफल पसंद आए, इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और अब जान लेते हैं एक खास उपाय। उपाय में क्या कर सकते हैं आप? उपाय में आप सावन का महीना चल रहा है तो अभी तो शिव जी के उपाय करिए, जिससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, क्योंकि इस बार का सावन भी 19 साल बाद आया है। क्या करना है, एक चांदी के या पीतल के लोटे में जल भरना है। जल में थोड़ा सा गुलाब जल डाल करके, थोड़ी सी केसर डाल करके आपको शिवलिंग पर चढ़ाना है। ओम नमः शिवाय जप करते हुए, तो आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी, पूरा महीना अच्छा रहेगा। और हर सोमवार करिए, अगर पूरे महीने नहीं कर सकते हैं तो। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, वीडियो को लाइक करें और हमें अगर यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।